class 9th का ये हिंदी बुक है और इसमें हम पदखंड में जानेंगे कवि विजय कुमार जो हैं इनके द्वारा लिखा गया कविता है निम्मो की मौत। निम्मो की मौत। देखिए सबसे पहले कवि का जीवन परिचय कर लेते हैं, जीवनी जान लेते हैं इनके बारे में कुछ। देखिए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। देखिए विजय कुमार का जन्म जो है, विजय कुमार का जन्म 11 नवंबर 1948 ईस्वी में मुंबई में हुआ। कहाँ हुआ था? मुंबई में 1948 ईस्वी को। उनकी शिक्षा दीक्षा मुंबई में ही हुई। उन्होंने एमए हिंदी में की और पीएचडी की डिग्री मुंबई विश्वविद्यालय से प्राप्त की। उनकी पहली कविता दोपहर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, पहली कविता का संग्रह का नाम था दोपहर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में और धर्मयुग में छपी। और पहला कविता संग्रह अदृश्य हो जाएगी सूखी पत्तियां उन्नीस सौ इक्यासी में प्रकाशित हुआ। मतलब देखिए उनकी पहली कविता दोपहर जो है धर्मयुग में छापी गई थी और इनकी पहली कविता संग्रह जो है उन्नीस सौ इक्यासी में प्रकाशित हुआ। उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में उनकी एक आलोचना की पुस्तक साठोत्तरी हिंदी कविता परिवर्तित दिशाएं प्रकाशित हुई। अब वे विभिन्न प्रकार के काम किए, जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम कविता के बारे में थोड़ा सा जानते हैं कि इस कविता में कवि किन चीज़ों के बारे में बताया है। देखिए प्रस्तुत कविता, प्रस्तुत कविता जो है, कविता का नाम है निम्मो की मौत पर। उनकी अद्यतन काव्य पुस्तक रात, रात पाली, रात पाली जो है उन्हीं से ली गई है। यह कविता निम्मो और उस जैसी घरेलू नौकरानी, निम्मो एक नौकरानी है, उनको लेकर लिखी गई है, जिसका महानगरीय समाज में अपना कोई अस्तित्व नहीं है। मतलब महानगर में नौकरों का कोई अस्तित्व नहीं होता। ऐसे लोगों की अचानक मृत्यु पर किसी तरह का प्रश्न नहीं किया जाता। मुंबई जैसे महानगर में भी कवि की दृष्टि समाज के अभावग्रस्त वंचित जन, वंचित लोगों के प्रति एकाग्र दिखलाई पड़ती है। इसमें कवि की मानवीय संवेदना का पता चलता है। मतलब देखिए जो गरीब लोग होते हैं, जो नौकर होते हैं, शहर में अगर मर गए, मर जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होता। लोग सोचते हैं पर इनका जो जीवन है भगवान इतने ही दिन तक लिखा था। तो कवि उन्हीं के बारे में लिखे हैं। देखिए कविता का नाम है निम्मो की मौत पर। चलिए फर्स्ट स्टेंजा जो है उसका अर्थ पहले हम समझते हैं। देखिए वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, यहाँ तक देखिए, यहाँ तक। वह कवि कहते हैं वह भीगी हुई चिड़िया की तरह फुरफुराती थी। किसके बारे में? निम्मो के बारे में, कि वह भीगी हुई चिड़िया की तरह फुरफुराती थी। हम जानते थे अंधेरे कोने में दुबक एक सूखी रोटी और तीन दिन पुराना साग वह चोरों की तरह खाती रही कई बरस। कवि देखिए यहाँ कविता में कुछ है, इसका सेंस मतलब समझते हैं। वह भीगी हुई चिड़िया, चिड़िया जो भीगी हुई होती है ना, कैसे फरफराती है, वह भीगी हुई चिड़िया की तरह फुरफुराती थी। हम जानते थे अंधेरे कोने में दुबक एक सूखी रोटी और तीन दिन पुराना साग वह चोरों की तरह खाती रही कई बरस। सालों साल उसने चिट्ठी नहीं लिखी अम्मा को, टेलीफोन के पास उसका फटकना निषिद्ध था। अर्थ समझते देखिए, उस नौकरानी निम्मो की दयनीय स्थिति की वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि वह भागी चिड़ियों की तरह, भीगी चिड़ियों की तरह क्या होते हैं, घर के अंदर एक कोने में दुब के पंख फड़फड़ाती, सूखी रोटी, सूखी रोटी जो है और दिन का वासी साग जो है वो खाती और जीवन उसी प्रकार से बिताती थी। नौकरों को शहर में क्या होता है, साथ में खाने तो दिया नहीं जाता है, तो वही बचा खुचा खाने के लिए दिया जाता है। वही कवि का कहने का मतलब है कि वासी साग खाती थी, सूखी रोटी हुई, और उसके बाद जीवन बिताती थी। और आगे देखिए, सालों साल उसने चिट्ठी नहीं लिखी अम्मा को। कहने का मतलब कि अशिक्षा के कारण, पढ़ी लिखी तो थी नहीं, पढ़ी लिखी रहती तो नौकरानी का काम नहीं करते, अशिक्षा के कारण उसने वर्षों तक अपने माँ को चिट्ठी नहीं लिखी। और साथ ही अभावग्रस्त एवं महानगरीय समाज द्वारा उपेक्षित अथवा तिरस्कृत, जो बहिष्कृत होता है, उसी के कारण टेलीफोन के निकट जाने से उसे मना था। नौकर जो होते हैं उनको टेलीफोन के नीचे विभिन्न प्रकार के चीज़ों को छूने से मना ही रहता है। तो महानगरों में घरेलू नौकरानी की, घरेलू नौकरानी को उपेक्षा का पात्र माना जाता है। देखिए आगे, आगे कवि कहते हैं, आगे कवि कहते हैं, थोड़ा सा इसको रिकरिंग कर देते हैं आपको पता चले। देखिए, हमें मालूम था लानतों गाली लात घूसों के बाद लेटी हुई ठंडे फर्श पर गए रात जब उसकी आंखें मूंदती थी, एक कंपन पूरी धरती पर पसर जाता था, उसकी थमी हुई हिचकियां उसके पीहर तक चली जाती थी। देखिए, कहने का मतलब है कि महानगर में काम करने वाली घरेलू नौकरानी की जो दशा है उनका वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि जो मालिक होते हैं, घर का जो मालिक होते हैं, उनकी डांट खा करके, उनकी गाली सुनने के साथ लात घूसा भी कभी कभार लग जाता है, उनको सहन करना पड़ता है। और वह जब रात में सोती है, जो जब वह रात में उसकी देखिए आंखें मुंदती थी, गए रात जब उसकी आंखें मुंदती थी, एक कंपन पूरी धरती पर पसर जाता था। तो वह रात में जब सोती थी तो उसका हृदय विदीर्ण हो जाता था, उसकी अपनी व्यवस्था कराह उठती थी, मतलब उनकी जो व्यवस्था थी वह क्या होती थी, कराहती थी रात को, मतलब रोना मन ही मन, ठीक है। और मन की जो व्यथा है झकझोर डालती थी, और यही व्यथा उसकी आह बन करके उसके मायके तक, उसकी पीहर मतलब उनका गांव जो होता है मायके चली जाती थी। आगे देखिए, ये उसी स्टेंजा का पार्ट है कि हर रोज एक अनुपस्थित घाव उसके शरीर के भीतर कहीं रहा होगा और शायद कुछ अनकही प्रार्थनाएं नींद में। कवि कहते हैं कि हर रोज, कहने का मतलब कि हर दिन के इस मानवीय, इस अमानवीय व्यवहार से उसके अपने उससे उसे अपने आप से घृणा, अपने आप से घृणा उत्पन्न होने लगा और सोने की अवस्था में जीवन से मुक्ति के लिए प्रेरित करने लगा। मतलब नींद में हमेशा यही वह करती थी कि कब वह यहाँ से चल जाए, एक तरह से मृत्यु को प्राप्त कर ले, ठीक है। अब देखिए, आगे बढ़ते हैं। अगला जो तीसरा स्टेंजा है उसमें कवि कहते हैं, यह शरीर जो तीस बरस से इस दुनिया में था और तीस बरस उसे रहना था यहाँ। तो ये कितना सुटेबल सेंटेंस की है। यह शरीर जो तीस बरस से इस दुनिया में था और तीस बरस उसे रहना था यहाँ, पर एक दिन रेत की दीवार की तरह गिरी वह सहसा उसके चले जाने में कोई रहस्य नहीं था। कवि कहते हैं कि यह शरीर मतलब निम्मो का जो तीस बरस, निम्मो तीस बरस तक ही जीवित रही, क्योंकि उसे इतने दिन तक ही जीवित रहना था, मतलब उनकी आयु जो है तीस बरस की ही थी। लेकिन एक दिन जब वह रेत बालू की भांति ढह गई एकाएक, उसकी मृत्यु अचानक हो गई, तो मरने के कारण, मरने के कारण उनके बारे में कहीं कोई चर्चा नहीं हुई। मतलब महानगरीय समाज में क्या होते हैं, गरीबों की अचानक मृत्यु पर कोई प्रश्न खड़ा नहीं होता, कोई नहीं पूछता है कि क्यों मर गया है। बस कहने का वहाँ पर होता है कि इसका बस इतना ही दिन का लिखा हुआ था, इतना ही दिन इसका जीवन था जिसके कारण मर गई। तो इस वीडियो में हमने इसका भावार्थ जाना। वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और प्ले लिस्ट में आप जाइए, पूरा का पूरा हिंदी का वीडियोज है। कमेंट बॉक्स में लिखिए अगर कोई वीडियो चाहिए तो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.